hay friend, sahara kitchen में आपका स्वागत है। आलू मटर की सब्जी तो आप बहुत खाए होंगे। अगर इस तरीके से kabuli chana और आलू की सब्जी बनाएंगे तो यकीन मानिए अंगुलियां चाट चाट के खाएंगे और सब लोग आपकी तारीफ़ करेंगे। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए ढाई सौ ग्राम मैंने यहाँ पे kabuli chana लिया है, जिसको मैंने रात भर के लिए भिगो के रखा था। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से फूल गया है। तब हम इसको साइड में रखेंगे और इसी के हिसाब से हमें प्याज भी लेना है, आलू भी लेना है। तो आलू मैंने कट किया है, आप देख सकते हैं एक पाव ये भी आलू है ढाई सौ ग्राम, और ढाई सौ ग्राम प्याज भी मैंने ले लिया है, जिसको छिलका निकाल के धो के अच्छे से कट कर लिया है। तब हम चलते हैं गैस के तरफ। गैस पे हमने कुकर रखा है और कुकर में हम डाल देंगे ये kabuli chana, जिसको मैंने भिगो के रखा था। पानी भी डाल देंगे। तो यार गैस ध्यान रखना है कि पानी इसमें कितना डालना है। आप देख सकते हैं चने के ऊपर पानी आ जाना चाहिए। तो अब इसको हम कवर करेंगे और कवर करने के बाद हमें तीन सीटी इसको पका लेना है। तो तीन सीटी में बहुत ही अच्छे से गल जाएगा। तीन सीटी होने के बाद ढक्कन हटाया मैंने। अब इसको देखिए हम आपको दिखाते हैं। तो यार कैसे इस तरीके से अंगुली से दबा के देख लेना है गल गया है कि नहीं। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से गल गया है। तब इसको हम निकाल के साइड में रखेंगे और कुकर को हम साफ़ कर लेंगे। तो साफ़ करने के बाद ये देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा तेल डाल के गरम कर लिया है। तभी इसमें हम आलू को डाल देंगे और इसे चला के फ्राई करेंगे। हम बना रहे हैं सरसों के तेल में, आप जो तेल खाते हो डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है, मिला देंगे इसको। तो हल्दी पाउडर डालने से क्या होता है, आलूओं का कलर जो है अच्छे से चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे दो मिनट के लिए इसको मैंने फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं आलू जो है हल्की सी फ्राई हो गया है। तब इसको हम निकाल देंगे और निकालने के बाद जो तेल बाकी का बच गया है थोड़ा सा और इसमें हम तेल डाल देंगे। तो तेल को अच्छे से गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तो जैसे तेल यहाँ पे गर्म हो जाता है, चार से पाँच कली लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। भून लेंगे इसको हल्की सी। तो पहले लहसुन को डाल के भून लेना है, उसके बाद इसमें डालेंगे तीन तेज़पात और तीन सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। तो इन सब का कलर चेंज होने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें जीरा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इसका कलर चेंज हो गया है। तब इसमें हम डाल देंगे प्याज जो मैंने काट के रखा हुआ है, मिला देंगे इसको। और मिलाने के बाद इसको हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। तो जैसे इसका कलर चेंज हो जाता है इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, मिला लेंगे इसको और इसे हम भूनेंगे। जब तक इसे भूनना है तब तक इसका कलर जो है अच्छे से चेंज ना हो जाए। तो गैस को मीडियम रखेंगे। और यहाँ पे देखिए तेल छोड़ना शुरू हो गया है प्याज, और कलर भी इसकी अच्छे से चेंज हो गया है।
तब इसमें हम डाल देंगे मसाला। तो मसाला हम आपको दिखाएंगे कि हम इसमें कौन कौन सा मसाला डालेंगे। तो पहले हम इसमें डालेंगे ये देखिए लहसुन और लाल मिर्च का पेस्ट है, इसको मैंने सिलपट्टे पे पीसा है, आप चाहें तो मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं। तो यार गाइस देखेंगे आप लोग तो बोलेंगे कि ये दोनों रेड कलर क्यों है। तो पहले मैंने मिर्ची पीसा, उसके बाद ये लहसुन और अदरक पीसा था, इसके लिए इस तरीके से कलर चेंज हो गया है। थोड़ा सा मैंने पानी भी डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे ये दो चम्मच गरम मसाला, आप किसी भी ब्रांड की गरम मसाला डाल सकते हैं। एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर। अब इसको मिला देंगे। तो यार गाइस मैंने इसमें हल्दी डालना भूल गई, तो इसे मिला लेते हैं। उसके बाद हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। तो अब इसमें हम डाल देते हैं हल्दी पाउडर, आधे चम्मच मिलाएंगे इसको अच्छे से ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। और आप चाहें तो इसमें टमाटर भी डाल सकते हैं, टमाटर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इसको हम पाँच मिनट के लिए मिला के भुनेंगे, या जब तक भुने तब तक इसमें से तेल ना छोड़। पाँच मिनट इसको मैंने भून लिया है। आप देख सकते हैं मसाला जो है बहुत ही अच्छे से भुना गया है। तब इसमें हम डाल देंगे आलू जो मैंने फ्राई करके रखा हुआ था, साथ में ही हम डाल देंगे ये kabuli chana और इन सबको अच्छे से मिलाएंगे ताकि मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। तो यहाँ पे अब इसको हम कवर करके पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। तो गैस को मीडियम रख के मैंने इसको पाँच मिनट के लिए भून लिया है और इसका कलर जो है काफ़ी अच्छे से चेंज हो गया है, ये देखिए। तो यार गाइस पाँच मिनट के लिए इसे भूनना है। उसके बाद इसमें से हम थोड़ा सा निकाल देंगे। ये देखिए आलू को हम नहीं निकालेंगे, बस ये जो kabuli chana है इसको निकाल देंगे मसालों के साथ और इसे हम रखेंगे मिक्सी जार में। तो थोड़ा सा हमें डाल लेना है। ये देखिए थोड़ा सा मैंने ये जिस पलटा से मैं चला रही हूँ इसे डेढ़ पलटा मैंने ले लिया है और इसको मैंने पेस्ट बना लिया है। ये देखिए एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, हल्की सी दरदरा ही रखना है। थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसको पीस लिया है। अब इसको अच्छे से मिलाना है। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसे मीडियम आंच पे पाँच मिनट के लिए और भून लेना है। तो कवर करके मैंने इसको भून लिया है। अब इसका ढक्कन हटाया, ये देखिए। तो इसको मिलाना है एक बार और, और जैसे अच्छे से मिक्स हो जाता है हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यार गाइस इसमें हम पानी डालेंगे। ये देखिए आधा लीटर का ये हमारे पास एक गिलास है, इसे हम पानी डाल देंगे। पाँच सौ ग्राम मैंने पानी डाला है, आप देख सकते हैं कितना मैंने पानी डाला है और आप अपने हिसाब से डालिएगा पानी, मैंने अपने हिसाब से डाला है। तो मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च, जिसको मैंने बीच में से चीरा लगा लिया है। कवर करेंगे इसको और कवर करने के बाद बस एक सीटी हमें इसको लगाना है। तो एक सीटी हो गया है। उसके बाद मैंने इसको गैस को बंद करके छोड़ दिया था। ये देखिए प्रेशर जो है इसका ठंडा हो गया है। तब इसका ढक्कन हटाया मैंने।
ये लीजिए, एकदम लाजवाब, जैसा सब्जी चाहिए था वैसा सब्जी बन के तैयार हो गया है। आलू और kabuli chana ki sabji बहुत ही लाजवाब बना है, आप देख सकते हैं। तो यार गाइस, आप भी इस तरीके से kabuli chana और आलू की सब्जी बनाइए कुकर में और गर्मा गर्म रोटी पराठा पूरी के साथ इसको आप खाइए भर पेट, यकीन मानिए बहुत ही लाजवाब लगेगा। और हाँ, ये आलू और kabuli chana ki sabji बनाने का तरीका आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा, भूलिएगा मत। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।